एक गांव में रमेश नाम का एक आदमी रहता था। रमेश की पत्नी का नाम लीला था। उनका एक बेटा था, उसका नाम छुटकू था, पर बेचारा जन्म से ही अंधा था। रमेश घर पर मुर्गियां पालता और उनके अंडों को बेचकर व्यापार कर अपना घर चलाता था।
गंगा, अगर इस बार मुर्गियों के अंडों का व्यापार अच्छे से हो गया तो हम उन पैसों से गाय खरीदकर उसका दूध बेचा करेंगे।
हाँ, ये बात आपने अच्छी कही।
अच्छे पैसे बन गए तो हम अपने बेटे के आंखों का इलाज करवा पाएंगे।
हाँ, सच कहा, उससे घर में रहा नहीं जाता। जब अपने उम्र के बच्चों को खेलते हुए सुनता है तो उसे भी खेलने का मन होने लगता है।
मुझे अपने व्यापार को बढ़ाना होगा ताकि मैं बहुत सारे पैसे कमा पाऊं और छुटकू की आंखों का इलाज करवा पाऊं।
यूं आपस में बात कर पति पत्नी रात होने पर सो गए। पर सवेरे उठकर देखा तो वे आश्चर्यचकित रह गए।
हे भगवान, ये क्या हो गया? मेरी सारी मुर्गियां कैसे मर गई? कल रात तक तो सभी ठीक थी, फिर अचानक ऐसा क्या हो गया? स्वामी वेंकटेश्वर जी, ये सब क्या हो गया?
पति के रोने की आवाज सुन उसकी पत्नी भी बाहर आ गई। अरे क्या हुआ है जी, आप रो क्यों रहे हो?
देखो ना, अपनी मुर्गियां कैसे मरी पड़ी हैं।
अरे ये क्या, ये सब कैसे हुआ? अपने जीने का यही एक तो आधार था, अब हम क्या करेंगे? मरी मुर्गियों को देख दोनों दुखी हो रहे थे, तभी एक पड़ोसन उनके पास आई। क्या आपकी मुर्गियां भी मर गई हैं? हमारी भी सारी मुर्गियां मरी पड़ी है। आखिर अचानक ये सब क्या हो गया, समझ में नहीं आता। यूं सभी को आपस में बात करते हुए सुन बेटा छुटकू घर से बाहर आया। क्या हुआ पिताजी, ये शोर कैसा? बताइए ना क्या हुआ? अ, कुछ नहीं बेटा, तुम जाकर सो जाओ।
तुमने अच्छा किया कि छुटकू को सच नहीं बताया, वरना वो बहुत दुखी हो जाता।
अब हम क्या करेंगे, अपना गुजारा कैसे हो पाएगा?
मैं अभी बाजार होकर आता हूँ।
रमेश तुरंत बाजार गया और वहां से एक बत्तख को खरीद कर ले आया।
लीला, मैंने अपने सारे पैसे खर्च कर देखो इस बतख को खरीद कर लाया हूँ। अब यही अपने जीने का आधार बनेगा। भगवान जी, जब से होश संभाला है सिर्फ आपको ही पूजा है मैंने। मेरी थोड़ी सी पुरखों की जमीन को बेचकर मैंने मुर्गियों का व्यापार शुरू किया, पर सब बर्बाद हो गया। बचे कुचे पैसों से मैंने बतख खरीदा है। अब हमारे जीने का बस यही आधार है। आप अपनी कृपा हम पर बनाए रखना।
वेंकटेश्वर भगवान से प्रार्थना की। उस रात वेंकटेश्वर भगवान उसके आंगन में प्रकट हुए।
रमेश ने बहुत दुखों का सामना किया है। अपने इकलौते बेटे के आंखों के इलाज के लिए उसने कई व्यापार किए, हर व्यापार में नुकसान ही झेला है। इसीलिए हे बतख, आज से तुम इन्हें बस सोने के अंडे ही देना। भगवान वेंकटेश्वर ने बतख को सोने के अंडे देने के लिए कहा और गायब हो गए। अगले सवेरे रमेश बतख को देखने के लिए बाहर निकला।
अरे ये क्या? लीला, लीला जल्दी से आओ।
क्या हुआ, क्यों बुलाया? अरे ये तो सोने का अंडा लगता है। लगता है वेंकटेश्वर भगवान ने मेरी सुन ली, तभी तो इस बतख ने हमें सोने का अंडा दिया है। आप सही कहते हो।
मैं अभी इस अंडे को सुनार के पास बेच कर आता हूँ।
रमेश खुशी खुशी सोने का अंडा लेकर सुनार के पास बेच आया। क्या हुआ जी, क्या आप पैसे लेकर आए?
हाँ लीला, जल्दी से अपने बेटे को अस्पताल ले चलते हैं और उसकी आंखों का ऑपरेशन करवाते हैं।
बतख के दिए हुए सोने का अंडा बेचकर लीला और रमेश ने अपने छुटकू के आंखों का ऑपरेशन करवाया। ऑपरेशन की वजह से छुटकू देख पा रहा था। भगवान ने अपनी प्रार्थना सुन ली। उन्होंने ही सोने का अंडा देने वाली बतख हमें दिया है। आज बतख ने जो सोने का अंडा दिया है उसे बेचकर पैसे ले आइए, हम अपने लिए एक घर बनवाएंगे। लता के कहने पर रमेश सुनार के पास गया और सोने का अंडा बेचकर पैसे ले आया।
ये हर रोज मेरे पास सोने का अंडा बेचने आ रहा है तो हो न हो जरूर इसके घर पर सोने का अंडा देने वाली बतख होगी।
साहूकार रात के समय रमेश के घर गया और सोने का अंडा देने वाली बतख को चुरा लिया।
हाँ तो मेरा शक सही निकला। अभी इस सोने के अंडे को बेचकर अपनी पत्नी के लिए नेकलेस बनवाऊंगा।
उस सुनार ने अंडे को पिघलाया और सुंदर सा नेकलेस बनवाकर पत्नी के गले में पहनाया। पर थोड़ी ही देर में सोने का नेकलेस पत्थर के नेकलेस में बदल गया।
अरे ये क्या हो गया?
तभी अचानक वहां पर वेंकटेश्वर भगवान प्रकट हुए। रमेश की मेहनत से प्रसन्न होकर ही मैंने उसे बतख दिया था, पर तुमने उससे इस बतख को चुराया, तभी तो तुम्हें इसकी सजा मिली है। अभी इसी क्षण बतख वापस रमेश को लौटा दो, वरना तुम्हारे पास रहा सारा सोना पत्थर में बदलेगा। साहूकार तुरंत बतख लौटाने के लिए रमेश के घर जा पहुंचा। अपने किए पर पछताकर उसने रमेश से माफी मांगी।